कैसे हैं आप सब लोग आई होग अच्छे ही होंगे तो फ्रेंड्स आज का मेरा ब्लॉग जितुआ है थोड़ा सा डिफरेंट है आज है मेरा बर्डे और मैंने सोचे कि आज थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में सालिब्रेट करती हूं और आप इस वीडियो को लास तक है और मेरे साथ आप भी केक कटिंग का मज़ा लेजिए तो फ्रेंड्स चलिए मैं दिखाती हूं कि मैंने क्या प्लानिंग की है तो फ्रेंड्स मैंने जो है आज चौकी रखी है और यहां पर केक रखा है और मैंने जो है यहां पर कैंडल्स लगाई है आपका गेम यही है क कि जितनी देर में वीडियो में रहूंगी अगर आप उस टाइम तक इन सारी केंडिल्स को काउंट कर सकते हैं तो काउंट करके आप मेरी एज मुझे बताईएगा कि मैं कितने साल दी हो गई हूं क्योंकि यह कहते हैं कि लड़कियों को अपनी एज नहीं बतानी चाहिए तो वो मैं नहीं बता सकती तो आपको यह केंडिल्स काउंट करनी है और मुझे जो है कमेंट बॉक्स में लिखना है और मैं इसमें जो है केक कटिंग करूँगी और थोड़ा सा गाईत्री मन्त पड़ूँगी उस समय तक आपको यह केंडिल्स काउंट करनी है जो है केंडिल्स पहले सारी केंडिल्स को चला लेती हो अड्यक्त वह मैं कट इतने सारे केंडिल्स तो फ्रेक्डन आप देख सकते हैं कि इतने सारे केंडिल्स पक्रेंट जो में कितने यह कि हो गई हो गयं करियेगा तो यह सारे केंडिल्स मे gensस यह किलिए और एक मेंने मैं दीपक ज़ला यह मेरे अच्छी से कमिंग येर के लिए तो फ्रेंड्स चलिए में केक कट करती हूं सबसे पहले गाहित्री मत पढ़ती हूं और तब तक आप जल्दी से जो है कैंडिस काउंट करें ओम्भूर्भूबस्वातसवित्वरेणियं और गोदेवस्वातसवित्वरेणियं और गोदेवस्वधिमहिदियोयोना प्रचोदया ओम् बूर्भु वस्वातस्वितुर्वरेणियं वर्गोदेवस्दी मैधियोयोना प्रचोधया ओम् बूर्भु वस्वातस्वितुर्वरेणियं वर्गोदेवस्दी मैधियोयोना प्रचोधया तो फ्रेंज फ्लीज कमेंट्स में जोवरु बताईएगा अगर कोई काउंट कर लेता है इसको तो he will get a surprise from me तो चलिए फ्रेंज केक कट करते है तो फ्रेंज मैंने केक भी कट कर लिया है आई होप आप लोग आप लोगों ने जो है इंजोई किया होगा इसलिए मैं थोड़ा वीडियो को लंबा गरी हूँ कि शायद आप जल्दी से जो मेरी कैंडल से इनको काउंट कर ले तो फ्रेंड्स कैसे लगा मेरा जो बड़े ब्लोग है तो थोड़ा सा ट्रेडिशनल बना इसलिए आज मैं नीचे कहना चाहिए फर्स पर बैटी हूं और मैंने कैंडल सी जो है एक चौकी पर लगाई है और आज ही किसी ने मुझे सर्प्राइस गिफ्ट जो है सैंड किया था ओनलाइन तो मुझे लगा आज मुझे यही पहना चाहिए इसलिए मैंना उसका ये सबकुछ साउट इंदियान चाइनीज झाल मुझा जा पाल मुझा त। आर वजग जड़ कर दो तो फ्रेंट्स आज का जो बड़े का था खाना पीना हो गया है और आज में घर से सोच के रही थी कि बैज ही खिलाऊंगी बच्चों को मेरे बच्चे जो हैं पक्के नॉन बैजिकरियन हो गया है मतलब मेरा इनके साथ मैं निभाना बड़ा मुश्किल हो गया है कहीं भी जाते हैं नॉन बैज तो आज मैंने इनको जो है बैज खाना ही खिलाके लाएं पूरा और बड़े ने तो बड़े पर बनता है बच्चे हो या बड़े तो एक बच्चा मुझे रास्ते में मिल गया था तो मैंने उससे जो है बलून ले लिया तो फ्रेंट्स आपको म मेरा वीडियो पसंद आएगा मेरा ब्लॉग और चलिए फ्रेंट्स अपना ब्लॉग यहीं खतम करती हूं ओके बाबाई फ्रेंट्स